हेलो दोस्तों, फाइनली आज आप देख रहे हैं 2023 की newly launch Bajaj Pulsar P150 twin disc black colour में। इसको बजाज कंपनी ने दो वेरिएंट पांच कलर ऑप्शन में न्यू लॉन्च किया है। इस बाइक में आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage कितनी देती है, टॉप स्पीड क्या है, दोनों वेरिएंट की डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ इसका फ्रंट वाला वाइजर आपको मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा कर्वी शेप में मिल जाता है। सामने से यहाँ पे आपको नंबर प्लेट लगाने की जगह देखने को मिल जाती है और हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जो कि फुल्ली फ्लेक्सिबल दिए गए। हेडलाइट सेक्शन की अगर बात करें तो ये जो आगे वाला पार्ट है दोस्तों, ये आपको काफ़ी कर्वी मिल जाता है। चलिए सबसे पहले मैं इसके इग्निशन को ऑन करके मैं इसके लाइट को आपको चेकआउट करा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो इसकी लाइट को bi functional LED projector headlamp setup आपको देखने को मिलता है, जिससे नाइट की विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है। एलईडी डीआरएल सेटअप आपको देखने को मिल जाते हैं ऊपर में दो छोटे से। बाकी साइड में आपको ड्यूअल टोन कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक के वर्क मिलते हैं, ग्लॉसी रेड और मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ। और दोस्तों इसके साथ साथ यहाँ पे आपको इकतीस एम एम के टेलीस्कोपिक फॉक टाइप के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसके दोनों ओर ऊपर में आप देख सकते हो प्लास्टिक की आपको कवरिंग मिल जाती है। सस्पेंशन के दोनों ओर आपको रिफ्लेक्टर मिलते हैं। टू पीस में यहाँ पे आपको फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है फाइबर बॉडी के साथ, जिसके साइड में आपको मेट ब्लैक कलर का स्टिकर वर्क मिलता है। एबीएस की यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और दोस्तों इसके अगर टायर साइज की बात करें तो यहाँ पे आपको नब्बे नब्बे सत्रह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, काफ़ी शानदार सत्रह इंचेस के ग्रे कलर के अलॉय के साथ। और अलॉय पे आपको रेड कलर की स्ट्रिप देखने को मिल जाती है। इसके अगर डिस्क ब्रेक की बात करें तो यहाँ पे आपको 260 mm डायमीटर की यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है। एमआरएफ कंपनी का टायर यहाँ पे आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है। बाकी अगर इसके राइट साइड की ओर चले दोस्तों तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो। पल्सर एन वन सिक्सटी से काफ़ी हद तक ये मैच करती है। और इसके फ्यूल टैंक काउल पे यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक के वर्क देखने को मिल जाते हैं। पल्सर की यहाँ पे आपको थ्री डी में ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है सिल्वर कलर के फिनिश के साथ। और ऊपर से यहाँ भी आपको कुछ मेट के फिनिश देखने को मिल जाते हैं। फुल मेटल बॉडी आपको देखने को मिलती है, चौदह लीटर का आपको कैपेसिटी मिलता है। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी आगे की ओर चले तो यहाँ पे आपको फाइबर की टच मिल जाती है। यूएसबी चार्जिंग पोर्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। मार्केट वगैरह या ऑफिस वगैरह जाते समय आप अपने फ़ोन को यहाँ से आसानी से चार्ज कर सकते हो। क्लिप ऑन बार टाइप के हैंडल बार मिल जाते हैं। और दोस्तों इसका की देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों अगर इसके कंसोल के सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको सेमी डिजिटल टाइप के मीटर कंसोल मिल जाते हैं, जिसके सेंटर में आपको आरपीएम मीटर एनालॉग में दिया गया है। और इसके लेफ्ट साइड में आपको चेक इंजन की लाइट मिल जाती है, लो बैटरी अलर्ट मिलता है, साइड स्टैंड की वार्निंग देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग मिल जाती है, हेड लाइट की आपको वार्निंग देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ कंसोल के राइट साइड में आपको मिल जाता है आरपीएम लिमिट की वार्निंग, एबीएस की आप वार्निंग को देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर की आपको वार्निंग मिल जाती है, गियर न्यूट्रल आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ऑरेंज कलर के लाइट के साथ आपको डिजिटली शो हो जाता है गियर शिफ्ट इंडिकेटर, स्पीडोमीटर मिलता है, डिजिटल क्लॉक देख सकते हो, डिजिटल फ्यूल गज मिल जाती है, रियल टाइम Mileage इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है कि आपकी बाइक एक लीटर में कितनी Mileage दे रही है, डिस्टेंस टू एम्प्टी मिल जाता है, सर्विस ड्यू रिमाइंडर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी इसके लेफ्ट हैंडल पे चलें तो यहाँ पे आपको पासिंग की स्विच देखने को मिल जाती है, अपर डिपर नीचे आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आपको हॉर्न का स्विच मिलता है। दूसरी ओर चले दोस्तों तो यहाँ पे आपको रेड कलर का इंजन किल स्विच मिल जाता है, नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट की स्विच मिल जाती है। चलिए दोस्तों मैं अब आपको इसके इंजन और इसके एग्जॉस्ट के नोट को चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के नोट को सुन सकते हो। आगे की ओर चले तो यहाँ से आप इसके इंजन के नोट को सुन सकते हो। बाकी दोस्तों जैसा कि ये double disc top model bike है तो इस बाइक में आपको स्प्लिट टाइप के सीट देखने को मिल जाते हैं। कुशन काफ़ी सॉफ्ट आपको मिलती है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। पीछे वाली सीट ऊंची मिल जाती है कुछ आगे वाले के मुकाबले 790 mm का आपको सीट हाइट मिलता है। इसके साथ साथ इसका ग्रैब हैंडल देख सकते हो, स्प्लिट मिल जाते हैं। सीट काउल पे आपको P150 की स्टिकर वर्क देखने को मिलती है व्हाइट कलर के साथ, ग्लॉसी रेड कलर का यहाँ पे आपको स्ट्रिप देखने को मिल जाता है। और साइड बॉडी पैनल की बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी शानदार कार्बन फाइबर टच मिल जाता है, जाली की यहाँ पे आपको वर्क देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप राइडर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो, ब्रेक पैड आपको देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी बात इस बाइक में आपको किक लीवर मिल जाता है ब्लैक कलर फिनिश के साथ। इंजन पे आपको बजाज की ब्रांडिंग मिल जाती है, इंजन ऑयल कैप यहाँ से आप देख सकते हो। इंजन को धूल मिट्टी से बचाने के लिए आपको फाइबर बॉडी की इंजन काउल मिल जाती है। इस पर भी आपको ड्यूअल टोन कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक के वर्क देखने को मिल जाते हैं। कैटलिटिक कन्वर्टर यहाँ से आप देख सकते हो, सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्रैश गार्ड देखने को मिल जाता है, एक सौ पैंसठ एम एम की आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक के इंजन और पावर की, तो इस बाइक में आपको 149.68 सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है चौदह दशमलव पाँच पी एस का पचासी सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है तेरह दशमलव पाँच एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। Mileage की बात करें तो 45 टू 50 के एम पी एल की आसानी से ये बाइक Mileage निकाल करके दे देगी। कर्व वेट आपको 141 केजी का देखने को मिल जाता है, जैसा कि ये डबल डिस्क वेरिएंट है। बाकी इसके पीछे की ओर चले तो यहाँ पे आपको पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है एल्युमिनियम का। और दोस्तों इसके रेयर में आपको 110 80 17 के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं, 17 इंचेस के काफ़ी शानदार ग्रे कलर के एलॉय के साथ। और एलॉय पे आपको रेड कलर की स्ट्रिप देखने को मिल जाती है।
230 mm डायमीटर के यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि ये डबल डिस्क वेरिएंट है। एबीएस आपको देखने को नहीं मिलती है। और दोस्तों इसके रेयर में आपको मोनोशॉक टाइप के एडजस्टेबल सस्पेंशन के सेटअप आपको देखने को मिलते हैं। मड फ्लैप यहाँ से आप देख सकते हो। बाकी दोस्तों अगर इसके रेयर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो। काफ़ी शानदार लुक के साथ यहाँ पे आपको स्प्लिट एलईडी क्रिस्टल लाइट के सेटअप आपको देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब का टर्न इंडिकेटर मिलता है जो कि फुल्ली फ्लेक्सिबल दिए गए। रिफ्लेक्टर यहाँ पे आप देख सकते हो, नंबर प्लेट लगाने की आपको जगह मिल जाती है। दूसरी ओर चले तो इधर से भी आपको सीट काउल पे P150 की स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। रेड कलर का यहाँ पे आपको स्ट्रिप देखने को मिलता है। यहाँ पे आप सीट लॉकर को देख सकते हो, लेडी पिलियन का यहाँ पे आपको काफ़ी शानदार कंपनी फिटेड साड़ी गार्ड मिल जाता है। ओपन चैन सेट की आपको कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो जो कि एल्युमिनियम का दिया गया। राइडर का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। और दोस्तों साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे इस बाइक में आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आप इसका मेन स्टैंड को देख सकते हो और इस साइड से भी आपको इसके इंजन पे बजाज की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की, तो जैसा कि यह top model twin disc bike है तो इस बाइक की एक शोरूम कीमत है one lakh twenty thousand seventy seven rupees और इसकी On Road कीमत है one lakh forty five thousand two hundred twelve rupees. और दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक के बेस वेरिएंट को देख सकते हो सिंगल डिस्क के साथ। इसकी एक शोरूम कीमत है one lakh seventeen thousand seventy five rupees और इसकी On Road कीमत है one lakh forty one thousand eight hundred thirty five rupees. ये On Road कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Trihut Bajaj Maripur road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। इस शोरूम में आप विजिट कर सकते हो, बजाज के किसी भी बाइक का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। शोरूम की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों अगर आप भी अपने सिटी की On Road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.